जहिंद साथियो स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल इस्टड़ी वित उद्धे में तो दोस्तो आज इस वीडियो में हम 9 दिसंबर के महत्पूर करेंट अफेर्स देखने वाले हैं तो चलिए दोस्तो हम देखते हैं पहला कुश्चन हमारा क्या है तो दोस्तो जो पहला कुश्चन है कि आपको पता ही होगा कि देख के पहले चीफ आफ डिफेंस स्टाप सीडियस जनरल बिपिन रावत यों उनकी पतनी मधुली का रावत के अलावा 11 अन्य सैने अफसरो कर्मियों की हेलिकाप्टर दुर्गटना में मिर्ति कहां पर हुई है तो दोस्तो यह हुआ है कुर्णूर इलाके में जो की निलगिरी जिला में आता है और तमिल नाडू में आग इस दोस्तो हेलिकाप्टर का जो प्रकार था ओ था MI-17V-5 और जनरल बिपिन रावत का जो जन्म हुआ था ओ 16 मार्च 1958 को हुआ था और इनकी मृत्तियू 8 संबाले थे उन्होंने भारती सेना के लिए एक इक्रित थीएटर कमान की निव रखी थी आगे दोस्तों देखते हैं जो दूसरा कुश्चन है कि भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने भारती पुरुष टीम के लिए वन डे मैच टीटवन्टी मैच दोनों फार्मेट के लिए कप्तान किसे नियुक्त कर दिया है तो रोहिष सरमाच को नियुक्त गया गया है और टेस्ट क्रिकेट में भी रोहिष सरमा को अब कप्तान बनाया गया है और दोस्तों देखते हैं कि जर्मनी के नए चांसलर कौन होंगे तो जर्मनी के जो नए चांसलर होंगे उलाफ सोल्ज कौन होंगे उलाफ सोल्ज और दोस्तो जर्मनी के जो राजधानी है वह है बर्लिन जो की इस्प्री नदी के किनारे इस्थित है आगे देखते हैं कैबिनेट के फैसले के अनुसार प्रधान मंत तो यहां 2024 तक जारी रखी जाएगी और दोस्तों आगे देखते हैं कि दिसंबर 2021 में किस देश में 12 साल पुरानी ममी मिली है तो यह मिला है पेरु देश में और पेरु की राजधानी लीमा में मिला है 12 साल पुरानी ममी आगे देखते हैं RBI ने बित वर्स 2021 के लिए GDP ब्रिदीदर कितना अनुमानित किया है तो यह 9.5% अनुमानित किया गया है और RBI का फुल निम क्या होता है आपको कमेंट वोक्स में बताना है आगे देखते हैं फॉब्स द्वारा जारी सक्तिसाली महिलाओं की सूची में भारत के कितने महिलाओं को जगा मिली है तो दोस्तो भारत के चार महिलाओं को फॉब्स पत्रिका में जगा मिली है और भारत की जो सबसे सक्तिसाली महिला है ओ है निर्मला सीतारमर जिन्हों न फोप्स में 37 रैंक प्राप्त की है आगे देखतें इंटरनेशनल इस्टिटूट फॉर डेमोक्रेसी एंड इलेक्ट्रोल असिस्टेंस के सलाकार बोड में किसे सामिल किया गया है तो भारत के पूर्व मुख्य चुनाय आयुक्त सुनील अरोरा को इंटरनेशनल इस्टिटू मंडल को राष्ट्पती मानक कहां भारती राष्ट्पती द्वारा प्रदान किया गया है तो यह मुंबई में प्रदान किया गया है और दोस्तों भारत की जो राष्ट्पती है वह है रामनाथ कोविन्द आगे देखतें केंद्री मंत्री मंडल ने 8 दिसंबर को केंवेतव च्वा नदीएं को आपस में जोड़ने की परियोजना को मंजूरी देदी है। इससे किन किन राज्ये था फायदा होगा है। उत्तर पर्देश की राजधानी दोस्तों क्या है लखनव है जो कि गोमती नदी के किनारे इस्तित है और यहां कि जो सीयम है ओँ है योगी आदित्यनात और कवर्णर आनंदी बेन पटेल है आगे देखते हैं कि इस परियुजना से 103 मेगावाट पनमिजली और 27 मेगावाट स सम्मान किसे दिये जाने की घुषड़ा हुई है तो एकतिसामा जो ब्यास सम्मान है यह असगर वजाहत जो कि हिंदी के एक प्रसीद लेखक है इन्हें दिये जाने की घुषड़ा की गई है और ब्यास सम्मान दोस्तों के के बिल्ला फांडेशन द्वारा दिया जाता है द बोड़ धन्यवाद, थैंक्स वर एचिंग इस वीडियो.